हेलो फ्रेंड्स मैं कलीम यह गाड़ी है टाटा इंड्यूगो इस येस आए इसका प्रोलम बताता हूं आप लोगों को इसमें दिकत यह था कि गाड़ी हमारे स्टार्ट नहीं हो रहे थी तेल की सप्लाई ठीक था और इंजेक्टर में तेल भी सही आ रहा था इसका पंप अगर सब कुछ सही था गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहे थी तो इसको हमने स्कैन किया तो कोई कोड नहीं आया तो फ्रेंड्स का जो हमने चेक किया इंजेक्टर निकालके तो इसका जो इंज इंजेक्टर है तीन इंजेक्टर बिल्कुल लॉक हो गया थे इसको निकाला पाहर बाहर पाइप निकालके और इसको कनेक्शन करके हमने जब चेक किया तो तीन स्प्रेय नहीं कर रहा था एक स्प्रेय कर रहा था हमने इसका इंजेक्टर पंप वाले से कराक लाया है और इसक यह जो इंजेक्टर है यह देल्फी का इंजेक्टर है देल्फी का इंजेक्टर है यह जो इंजेक्टर के नट है पहले ब्लीड कर लेंगे और इसका कपलर है कि कपलर निकाल देंगे पहले सेलफ मारके ब्लेडिंग करके फिर लगाएंगे इस कपलर को नहीं तो यह जो इंजेक्टर यह लोक हो जाते हैं अब हम इसको सेलफ मारेंगे और इसका प्लेडिंग करेंगे पहले जब पूरी तरह से ब्लेड हो जाएगी तब हम इसका इंजेक्टर की कपलर लगाएंगे तो फ्रेंड्स हमने प्रेडिंग कर लिए इस चारों की अब हम इसका कपलर लगाएंगे और गाड़ी स्टार्ट करके देखेंगे तो फ्रेंट्स हमने इसका कपलर है चारो कपलर लगा दिया यहां पर गाड़ी को सल्प क्रेंकिंग करेंगे और गाड़ी स्टाट अगर हो जाएगी तो इसको एक्सिलेटर दबाग कर रखेंगे फूल यह धिरे छोड़ेंगे लगा दो तो फ्रेंट्स है गाड़ी हमारे सार दूटी है